Hello friends, welcome back my YouTube channel. आज मैं आप सभी के सामने ये बहुत ही प्यारा सा स्वेटर डिजाइन लेकर के आई हूँ बनाने के लिए। जैसे कि आप देख पा रही हैं, बहुत ही प्यारा नज़र आ रहा है और ये बड़े लोगों के स्वेटर में बनाइए या छोटे बच्चे के स्वेटर में बनाइए, बहुत ही प्यारा सा ये पैटर्न है। सामने से कुछ ऐसे नज़र आ रहा है, बैक साइड से कुछ ऐसे नज़र आ रहा है, बिल्कुल भी उलझन नहीं है। तो आप इसे टोपी, मोजा, मफलर किसी के भी स्वेटर में अप्लाई कर सकती हैं। तो मैं स्टार्टिंग से आपको शुरुआत से बताऊंगी कि आप कैसे इस डिज़ाइन को बना सकती हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए चलिए बनाते हैं इस ब्यूटीफुल से स्वेटर डिजाइन को। इसके लिए मैं आपको फंदा बता देती हूँ कि कितना लेंगी। ये गैप जैसे ये जो एक्स्ट्रा फंदे हैं ना, इसको आप सिलाई के लिए रख लीजिए। डिज़ाइन जो हमारा स्टार्ट होगा वो यहाँ से होगा। तो ये तीन फंदे उल्टे बीनेंगे, दो फंदे सीधे बीनेंगे, एक फंदा उल्टा लेंगे बीच में, दो फंदा सीधा बीनेंगे, फिर तीन फंदे का गैप। मतलब क्या है ना, क्या तीन प्लस पाँच प्लस तीन प्लस पाँच प्लस तीन प्लस पाँच प्लस तीन, इस तरीके से आपको फंदे लेने हैं और इस डिज़ाइन को बनाना है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए बनाते हैं इस डिज़ाइन को। यहाँ पे मैंने ना कुछ फंदे निकाल के रख लिए हैं और एक लाइन उल्टा और सीधा बीन रखा है। तो क्या करना है आपको, फर्स्ट रो जिसे हम इसे फर्स्ट रो बोलते हैं और ये वाले बैक साइड को बैक साइड को सेकंड रो बोलते हैं। तो फर्स्ट रो में हमें क्या करना है, पहले फंदे उतार लेना है और फिर यहाँ पे तीन फंदे को उल्टा बीनना है। जैसा मैंने स्टार्टिंग में बना बता रखा है ना, ये तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, तीन फंदे उल्टे हो गए। उनको पीछे लेके जाएंगे, दो फंदे सीधे बीनेंगे, एक और दो, वापस से उनको अपनी ओर लेकर के आएंगे, एक फंदा उल्टा बीनेंगे, फिर दो फंदे सीधे, एक और ये दो, तो तीन प्लस ये पाँच, एक डिजाइन बनेगा इसमें हमारा। फिर उनको अपनी ओर लाएंगे और तीन फंदे उल्टे बीनेंगे, एक दो तीन। देखिए उनको पीछे लेके जाएंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, एक और ये दो, वापस से तीन फंदे उल्टे। तो ये फर्स्ट रो राइट साइड से हमारा सिलाई बन करके हो गया complete, first row right side से। अब बैक, बैक साइड से सेकंड सिलाई कैसे बनाना है, पहले फंदे उतारेंगे, तीन फंदे सीधे बीनेंगे, एक दो तीन, तीन फंदे सीधे, उनको अपनी ओर लाइए, दो फंदे उल्टे, एक दो, उनको पीछे लेके जाइए, एक फंदा सीधा, उनको अपनी ओर, दो फंदे उल्टे, फिर तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, वापस से दो फंदे उल्टे, एक फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे। जो फंदे जैसे हैं ना बस वैसे ही आपको बीन लेना है। तो ये हो गया हमारा सेकंड सिलाई कंप्लीट। अब हम आ जाते हैं थर्ड सिलाई राइट साइड में। सो फ्रेंड्स, ये आ गए हम थर्ड सिलाई में। तो थर्ड सिलाई में जैसा हमने फर्स्ट सिलाई बीना था ना, सेम हमें उसको रिपीट करना है। जैसे पहले फंदे को स्किप करेंगे, तीन फंदे उल्टे बीनेंगे, एक दो और ये तीन, दो फंदे सीधे, एक दो, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, एक दो, वापस से तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन। तो इसको ना हमें पूरी सिलाई को ऐसे ही बीन करके कर लेनी है कंप्लीट। थर्ड सिलाई हो गई कंप्लीट। अब हम आ जाते हैं फोर्थ सिलाई बैक साइड से। तो इसमें भी जो फंदे जैसे हैं वैसे ही हम बना के कर लेंगे पूरा। तो फोर्थ सिलाई हो गई कंप्लीट। देखिए यहाँ पे हम कैसे चेक कर सकते हैं कि फोर्थ कंप्लीट हुआ है कि नहीं। जैसे one two three and four, four line हो गया। ये ध्यान रखने वाली चीज़ें हैं। अब हम जो है ना इसमें पैटर्न बनाएंगे, ये वाला डिजाइन बनाएंगे, ये जो है ना इसको बनाएंगे। देखिए कैसे बनाएंगी। पहले फंदे उतार लेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, एक दो तीन, ये तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, उनको पीछे लेकर के जाएंगे। और ये जो हमने उल्टे फंदे बीने हैं ना, चार फंदों पांच फंदों के बीच वाला एक फंदा जो है, इसमें सबसे नीचे जाइए, यहाँ से जहाँ से आपने सिलाई स्टार्ट किया था बनाना, वहाँ जाएंगे, एक फंदा ऐसे सिंपल से निकालेंगे। इसको थोड़ा सा लूज रखेंगे, ज़्यादा टाइट नहीं करेंगे खींच के। फिर दो फंदे सीधे बीनेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर दो फंदा सीधा, एक और दो, यहाँ तक आ गया। अब इधर भी हमें सेम पैटर्न को बनाना है, तो इसी होल में वापस से सिलाई को इन करेंगे और फंदे निकालेंगे ऐसे। इसे भी थोड़ा सा लूज कर लीजिए। ये हो गया। फिर उनको अपनी ओर लाएंगे और ये तीन फंदे उल्टे बीनेंगे, जो उल्टे फंदे थे उनको पीछे। ये नेक्स्ट डिजाइन है। वापस आइए, देखिए यहाँ पे दो फंदे को बीनने से पहले ही हमें यहाँ से सबसे नीचे लेके जाएंगे सिलाई को और ऐसे एक फंदा निकालेंगे, फिर दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, दो फंदा सीधा, और फिर वापस से हम यहाँ नीचे से लेके आएंगे, इसको हल्का सा लूज करेंगे ऐसे, और तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन चार। देखिए फ्रेंड्स ऐसे हो गया। ये हमारा फर्स्ट हो गया पैटर्न का डिजाइन का जो है ना फर्स्ट सिलाई। वापस से बैक साइड आएंगे और ये एक दो तीन, तीन फंदे सीधे बीनेंगे, ऊन को अपनी ओर लाएंगे और ये जो एक्स्ट्रा फंदा है ना इसे बीनेंगे नहीं, इसे हम ऐसे ही सिलाई में स्किप कर लेंगे। देखिए इस वाले फंदे को, और फिर दो फंदे उल्टे बीनेंगे, एक दो, उनको पीछे, ये वाला फंदा सीधा, उनको वापस से दो फंदे उल्टे, और इधर से भी ये वाले फंदे को हमें स्किप कर लेना है, उतार लेना है दूसरी सिलाई में। फिर तीन फंदे सीधे, एक दो और ये तीन, वापस से उनको अपनी ओर लेके आएंगे और सेम पैटर्न को रिपीट करेंगे। एक दो, ये बीच वाला एक फंदा जो उल्टा बीनते आ रहे हैं उसे बीनते आएंगे, इसे स्किप करेंगे वापस से। तो ये देखिए अब हम आ जाते हैं इस सामने में फ्रंट साइड में। अब हमें क्या करना है, इसे घटाना है और प्लस एक फंदा और निकालना है। वो देखिए ये वाला लाइन जो है ना बहुत ही इम्पोर्टेंट है इस डिजाइन के लिए। देखिए पहले फंदे उतारेंगे, एक दो। अब यहाँ पे ध्यान से देखिएगा क्या करना है। ये जो फंदे एक्स्ट्रा बने हुए हैं इसे हमें घटाना है, तो उसके लिए क्या करना है, एक फंदा ये हो गया और एक फंदा पीछे वाला एक्स्ट्रा वाले फंदे हो गए। इसको हमें दोनों एक साथ में लेंगे तो एक फंदा घट जाएगा और ये हमारा फंदा बढ़ेगा नहीं। फिर वापस से इस फंदे को सीधा बीन लेंगे। अब इस वाले लाइन में जब आएंगे तभी हमें क्या करना है, यहाँ से ये दो सीधे वाले फंदे के बीच में से इस जगह से इस सिलाई से बता देती हूँ मैं, इस सिलाई से हमें फंदे निकालने हैं। देखिए ऐसे बैक साइड से फंदे निकालेंगे और सिलाई में ऐसे ट्रांसफ़र कर लेंगे, ऐसे चढ़ा लेंगे और फिर एक फंदा उल्टा बीनेंगे, उनको पीछे लेके जाएंगे। अब इधर से भी जो है ना इसमें साफ नज़र आ रहे हैं दो फंदे सीधे हैं। अब यहाँ से हमें सिलाई को इन करना है और एक फंदा निकाल लेना है ऐसे। देखिए ये जो बीच वाले फंदे हैं ना, इसके आजू बाजू वाले फंदे को हमें बढ़ाना है। फिर एक फंदा सीधा बीनेंगे और यहाँ पे दो फंदों को एक फंदा करेंगे, जो हमने पिछले डिजाइन में इसे बढ़ाया था। वापस से बीच वाला जो भी आपने गैप दे रखा है ना, तीन फंदे, उसे बीन लेंगे, उनको पीछे ले जाएंगे। अब इसे हम वापस इसे खोल के घुमा लेंगे, सीधा कर लेंगे। दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा बीनेंगे। अब ये बीच वाला आ गया लाइन, तो उसके पहले हमें यहाँ पे सिलाई को इन करना है ऐसे और फंदे निकालने हैं। देखिए इसको थोड़ा खींच के ऐसे लंबा कर लीजिए और फिर उनको अपनी ओर ला के एक फंदा उल्टा, उनको पीछे, फिर इधर से भी हमें फंदे निकालने हैं। ये देखिए ऐसे, फिर सीधे फंदे और यहाँ पे दो फंदों का एक फंदा ऐसे। देखिए ये अभी ऐसे नज़र आ रहे हैं। फिर बैक साइड जाएंगे, जो फंदा जैसे है वैसे बीनेंगे, सीधे को सीधे बीनेंगे, उल्टे को उल्टे बीनेंगे, उनको अपनी ओर लाएंगे, दो फंदा उल्टा। अब वापस से हमें ये एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा फंदे हैं, तो इसे क्या करना है, दूसरे सिलाई में ट्रांसफ़र कर लेना। फिर एक फंदा सीधा बीनेंगे, उनको अपनी ओर लाएंगे, एक फंदे को वापस से स्किप करेंगे, दो फंदे उल्टे बीनेंगे, उनको पीछे, तीन फंदे सीधे ऐसे, वापस से दो फंदे उल्टे, इसको उतारेंगे, उल्टा, फिर से स्किप करेंगे। अब हम आ जाएंगे वापस से फ्रंट में, सामने। अब देखिए क्या करेंगे, पहले फंदे उतार के एक, दो, तीन। अब ये सीधी लाइन है ना, तो ये बीच वाले फंदे जैसे यहाँ पे हमने निकाला था वैसे ही बीच वाले लाइन में से हम ऐसे फंदे निकालने। ये फंदा निकाल लिए। अब एक फंदा यहाँ सीधा बीनेंगे और ये दो फंदों का एक फंदा करेंगे ऐसे, एक फंदा उल्टा, इसको घुमा के सीधा कर लेंगे, दो फंदों का एक फंदा, फिर एक, और इसी होल में वापस से हमें सिलाई को इन करना है और फंदे निकालने। देखिए ऐसे करके, तो इसके ऊपर इसके ऊपर चढ़ करके ये डिजाइन बन जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, ऐसे ही बनाते जाइएगा तो यहाँ पे ये डिजाइन जो है ना बन करके तैयार हो जाएगा। देखिए कैसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, यहाँ पे भी एक ऐसे, एक ऐसे, फिर ऐसे, इसके ऊपर इसके ऊपर से ही बनाते जाइएगा तो ये डिजाइन बन करके तैयार हो जाएगा। तो उम्मीद करेंगे आप सभी को ये डिज़ाइन प्लस ये वीडियो हेल्पफुल लगे होंगे। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जिन्होंने कर रखा है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, जिन्होंने नहीं किया है वो जाके जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं तो उसके नोटिफिकेशन आप तक आएंगे और आप उस वीडियो का देख करके इस्तेमाल कर सकती हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video. Thank you, bye bye.